हेलो, हेलो डियर स्टुडेंट्स अभी हम कर रहे हैं तैंथ क्लास आड़ी सर्मा मैथ एक्सराइज 2.1 प्रिनॉमियल चप्टर का नाम है और हम इस चप्टर की 2.1 एक्सराइज की का कॉस्चन नमबर 14 कर रहे हैं जिसमें कि हमें क्या दिया हुआ है अलफा और बीटा ये इस क्वाटिटिक पॉरिनॉमियल के जिरोज है अब हमें वो क्वाटिक पॉरिनॉमियल निकालनी है जिसके जिरोज ये दो है 2 आलफा बाई बीटा बाई आलफा क्लियर है ये बहुती सिंपल कॉस्चन होते हैं बस आप थोड़ी मैनत करेंगे को असानी से आप इन्हें कर पाएंगे ठीक है तो चलिए करते हैं इसके solution को कि वो quadratic polynomial आप किस प्रकार से get करेंगे given quadratic polynomial quadratic polynomial जो आपको मिला हुआ है वो है x square minus 1 अब क्या करेंगे a, b और c की value get कर लेते हैं नहीं भी करते है डारेट भी कर लेते हैं इसको तो अब अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं comparing one with a x square plus b x plus c तो इसको हम general form के इसाब से करना चाहें तो x y term तो इसमें है नहीं तो x square plus zero x minus one इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं तो हमें a की value मिलती है x square का coefficient जो कि आपे नहीं है तो one है b x का coefficient जो की zero है c यानि कि जो term ना हो उसका coefficient zero माना जाएगा ठीक है तो x वह टरम नहीं थी तो उसका का coefficient zero हो गया c की value minus one ठीक है अब आप में sum of zeros यानि की alpha plus beta निकालना है जो coefficients के रिसाफ से minus b by a होता है और बी की value तो zero है तो minus zero by one zero ही हुआ प्रोडक्ट ओफ जी रोज अल्फा multiply beta अल्फा की value अल्फा बीटा की value कोफिशेंट के रिसाफ से c by a और c की value है minus one by में one यानि की minus one हो गई ठीक है इसको solve करें तो minus one मिलेगा अब हमें sum of zeros जिरोज यानिकि यह दोनों का जोड़ उन दोनों प्रोड़क्ट हमें निकालना होगा क्योंकि जब किसी भी क्वार्टिक पॉल्नोमेल का sum of zeros और प्रोड़क्ट ओजिरोज गीवन हो तो हम क्वार्टिक पॉल्नोमेल असाने से get कर सकते हैं कि तो sum of zeros of required quadratic polynomial इस गर्टो क्या हो जाएगा यह zeros है 2 alpha beta प्लस में 2 beta by alpha यह लिए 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 इनका जोड़ कर दिया अब LCM इन दोनों का प्रोड़क्ट होगा तो बना alpha beta बनाने के लिए इसको alpha से multiply करेंगे इसको भी alpha से और इसको बीटा से करेंगे और इसको भी बीटा से करेंगे ठीक है हमें मिला 2 alpha square मैं सिधर direct common ले रहा हूं ताकि space की कमी है इसी करके और इसको हम क्या इसको solve करेंगे तो क्या मिलेगा two alpha plus beta square minus two alpha beta formula ना इसके लिए alpha square plus beta square के लिए यह y में alpha beta two alpha plus beta हमें zero मिला हुआ है zero का square minus two multiply में minus one बाइम में alpha beta minus one clear हुआ ध्यान से integer concept को follow करेंगे आप ध्यान से करना पड़ेगा समगे देखिए तो जिरा minus minus हुआ प्लस और यहां से मिला two total में मिलेगा two और बहार two है two to the four और यह minus का निशान है तो minus का four हो गया बोलो clear है कि नहीं है ध्यान से करना होगा नहीं समझ में आया तो दुबारा से 10 seconds पिछे जागर के देखोगे तो आपको यह मिल जाएगा सही से उसको बार बार देख लीजिए ठीक है sum of zeros हो गया अब इसी तरह से हम क्या है product of zeros बस इतना लिख देंगे ज्यादा पूरा ही लिखने के जूत नहीं अब product of zeros यानि की 2 alpha by beta multiply 2 beta by alpha इन दोनों का product beta से beta cut alpha से alpha cut 2 to 0 4 hence required quadratic polynomial is formula उसका है x square के भी साथ में लगा देते हैं minus sx plus में p यह formula होता है value put करेंगे x square s की value हमें मिली minus 4 तो एक minus यह एक minus यह दोनों मिलके क्या हो जाएगे plus हो जाएगा plus का 4 x और p की value 4 है answer ठीक है solution मिल गया आपको आपको अच्छे से समझ में आ गया कुछ भी अगर समझ में नहीं आया तो दुबारा से वीडियो को देखिए question को तोड करके किजिए पहले इतना कर लीजिए फिर इतना कर लीजिए अगर सारा समझ सकती हैं तो पूरा एक साथ कीजिए कुछ समझ में ना आया तो वीडियो दुबारा continue कर लीजिए ठीक है तो मिलते नेक्स वीडियो में अल्युक्त आई बाइए